स्वागत है आपका ThePrint में। चूँकि झारखंड का विधानसभा चुनाव और इस बार सबसे बड़ा मुद्दा है कि किस तरह से BJP अपने कैंपेन को देख रही है और BJP सत्ता में वापसी के लिए तैयार है। हमारे साथ बाबूलाल मरांडी हैं जो BJP के अध्यक्ष हैं और पूर्व मुख्यमंत्री हैं। मरांडी जी, सबसे पहले तो बताइए कि आप इस चुनाव को कैसे देख रहे हैं, पिछले बार के विधानसभा चुनाव से ये इतर क्यों है?
नहीं, चुनाव कोई इतर नहीं होता है। 2019 में जो चुनाव हुआ तो जितनी पार्टी को उम्मीदें थी उतने नहीं मिल पाए, तो स्वाभाविक है कि इस बार कार्यकर्ता और पूरी जोर लगाए हैं, पूरी ताकत हम सब लोगों ने लगाई। हम सब लोगों की यह चाहत है कि भाई 2024 के लोकसभा के चुनाव में जहां हमने इक्यावन विधानसभा सीटों पर बढ़त बनाई थी, तो अब चाहते हैं कि इस बार इक्यावन प्लस सीटें भारतीय जनता पार्टी को इस विधानसभा चुनाव में मिले।
और इस चुनाव का सबसे बड़ा मुद्दा क्या है, इशू क्या है? क्योंकि BJP लगातार करप्शन के इशू को उठाती रही है। आपको लगता है कि करप्शन का एक लौता इशू है जो आपको सत्ता में वापस ले आएगा?
नहीं, एक लौता इशू कुछ भी नहीं होता है। हमने कहा कि कई एक इशू हैं, उसमें से जो से महत्वपूर्ण है एक तो झारखंड में और ख़ास करके संथाल परगना में जो डेमोग्राफी जो बदला है और उससे सीधा सीधा तुरंत अगर कोई प्रभावित हो रहा है, आदिवासी समाज के लोग प्रभावित हो रहे हैं, तो एक डेमोग्राफी है। दूसरा जो करप्शन है जो निचले स्तर पर है, ब्लॉक, अंचल, थाना, जहाँ आम लोगों से जुड़ा होता है, आम लोगों को आए दिन काम पड़ता है, वहाँ बिना पैसा से कोई काम नहीं होता है। और फिर डेवलपमेंट का इशू है, तो झारखंड में इन पाँच वर्षों में विकास का काम हुआ नहीं, जनजीवन बिल्कुल तबाह है, लोग उस पर कोई सरकार ने नहीं चेता, बल्कि ये पाँच वर्षों तक सरकार वसूले में लगी रही है, लूटते रही, लुटाते रही झारखंड को। तो ये महत्वपूर्ण इशू है। बाकी तो और सारे इशू है, जब चुनाव के मैदान में चलेंगे तो आपको बहुत सारे इशू दिखाई पड़ेगा, लेकिन मैंने मोटा मोटी आप सबके समझ रखा।
अभी शिव अभी शिवराज जी ने कहा कि वो एनआरसी लागू करेंगे झारखंड में, तो आपको लगता है ये सिर्फ पोलराइजेशन के लिए BJP शब्द इस्तेमाल कर रही है या सचमुच आप गंभीर हैं?
नहीं नहीं नहीं, पोलराइजेशन के लिए नहीं, जो कि समस्या है। मैंने कहा कि जो डेमोग्राफी जो बदली है अब वो हमारे लिए बड़ा अलार्मिंग सिचुएशन है। और भी खास करके जैसे मैंने कहा कि ट्राइबल आदिवासी सबसे अधिक प्रभावित हो रहे हैं। जैसे उन्नीस सौ इक्यावन में अगर संथाल परगना में चौवालीस परसेंट थे, आज वहाँ मात्र अट्ठाईस परसेंट, यानी सोलह प्रतिशत के वहाँ गिरावट हुई। उन्नीस सौ इक्यावन में संपूर्ण झारखंड में जहाँ छत्तीस परसेंट ट्राइबल थे, आज वहाँ मात्र छब्बीस परसेंट, यानी दस परसेंट की पूरा राज्य में ये गिरावट है। आखिर ये हम सब के लिए चिंता का विषय है ना भाई, आखिर इतनी बड़ी आबादी कहीं चले, कहाँ चली गई? हम जिनको सुरक्षित करने के लिए, विकसित करने के लिए सरकार अनेक प्रकार की योजनाएं चलाती है, लेकिन इसके बाद भी ये संख्या, और उसमें भी जो देखते हैं सनातन हिंदू है, उनकी भी संख्या घटी है। अगर बढ़ी है तो मुस्लिम माइनॉरिटी के बढ़ी, और सबसे अधिक जो बढ़ोतरी हुई वो संथाल परगना के साहेबगंज, पाकुड़, दुमका, इन सारे रीजन में, क्योंकि वो बंगाल से सटा हुआ है और बंगाल बांग्लादेश से सटा हुआ है, तो वहाँ से जो रोहिंग्या ने घुसपैठ किया तो झारखंड में आए। तो इसीलिए अगर हम इस पर नहीं काम करेंगे, एनआरसी नहीं लागू करेंगे, उसको हम नहीं पहचानेंगे, यहाँ से बाहर फिर हम रिपोर्ट नहीं करेंगे, तो यहाँ के क्या बोलते हैं रोटी बेटी और माटी, ये सब पर ये हमला हो रहा है। तो इसको बचाना ज़रूरी है, तभी वहाँ के ट्राइबल आदिवासी सुरक्षित रह सकते हैं।
अभी आपने Hemant सोरेन और कल्पना सोरेन के ऊपर अटैक किया, आपने उनको Bunty और Babli कहा, तो इसके पीछे का क्या भाव था?
अरे इसके पीछे क्या है कि आप तो देखे होंगे ना कि वो पूरे पाँच साल यूँ ही बीत गया, कुछ नहीं दिया। बड़े बड़े घोषणाएं क्या था 2019 में, बहत्तर हज़ार रुपया साल में गरीबों को देंगे, दो हज़ार रुपया चूल्हा खर्च देंगे, बेरोज़गार नौजवानों को पाँच हज़ार सात हज़ार रुपया भत्ता देंगे, लड़की की शादी होगी तो सोने की सिक्का देंगे। दिया कुछ भी नहीं। चुनाव जब आया, जब उनको पता है कि तीन महीना के बाद चुनाव की घोषणा होना है, तो अगस्त से उन्होंने एक हज़ार रुपया देना शुरू किया। अब जब हम सब लोगों ने जब पांच प्राण की जब हमने घोषणा किया कि उसमें से महत्वपूर्ण जो था कि गोगो दीदी योजना, कि भाई हमारी BJP की सरकार बनेगी तो बनते ही पहला कैबिनेट में करेंगे और ग्यारह तारीख को, मैंने महीना के ग्यारह तारीख को इक्कीस सौ रुपया माँ बहनों के खाता में जाएगी गोगो दीदी योजना के तहत। इसके बाद देख रहे हैं कि वो फिर घोषणा करने लगे, पहले इलेक्शन कमीशन को लिख के दिया, विरोध में दिया कि सपोर्ट में दिया, पता नहीं चलता है, कुछ विरोध भी किया हमारा, हमारा नहीं पार्टी का, और उसके बाद कहा कि नहीं नहीं हम तो आप पच्चीस सौ देंगे, फिर कैबिनेट से कहा निर्णय किया ऐसे कल। तो हम कह रहे हैं कि भाई आपने पूरे पाँच साल किया नहीं, कितना लोगों को ठगोगे। तो याद आया कि एक बबली Bunty एक पिक्चर थी, तो हमने कहा यार ये तो काहे खेल रहे हैं जो पति पत्नी है, बबली Bunty वाला खेल, जनता को क्यों मूर्ख बना रहे हो। अगर यही देना तो भले एक साल से देते, पाँच साल से देते, या जो आपने घोषणा किया था उसी को उस समय से देते, लेकिन दिया नहीं। अब चुनाव आ गया तो पहले हज़ार रुपया दमाया, अब देखा कि BJP ने इक्कीस सौ रुपया की हम लोगों ने कहा गोगो दीदी योजना, अब वो हड़बड़ाया हुआ है। एक दिन तो पता चला कि पूरा विज्ञापन पच्चीस सौ का पहले दे दिया था, फिर रात में मीडिया से फिर उसको वापस किया, प्रिंट नहीं हुआ। मीडिया वाले लोगों ने बताया कई जगहों से टेलीफोन करके, सर ऐसी ऐसी घटना हुआ, तो आप क्या उसको कहेंगे बताओ।
जो ट्राइबल इलाके हैं, लास्ट टाइम आप लोगों ने ट्राइबल इलाके में बहुत बुरी तरह से आप पटकाए थे, इस बार लोकसभा में भी आपने ट्राइबल की सीटें खोई, तो आपको लगता है कि ट्राइबल जो आउटरीच था अब ट्राइबल आपके पक्ष में है, क्योंकि कई सारे लीडर भी आपके चंपई सोरेन भी आए, तो आपको लगता है कि इस बार ट्राइबल का सपोर्ट मिलेगा?
नहीं नहीं, बिल्कुल सबका सपोर्ट मिलेगा, ट्राइबल का भी सपोर्ट मिलेगा।
क्योंकि आखिर लोगों को थोड़ा समझने में समय लगता है, क्योंकि वर्षों तक वो ट्राइबल ट्राइबल करते रहा, लेकिन अब जब पाँच साल अब हो गया, अब लोगों को समझ में आया नहीं तो खाली ट्राइबल ट्राइबल बोलते हैं, करते कुछ नहीं है। BJP तो ट्राइबल के जितना बोलता नहीं उससे अधिक काम करता है। देखिए झारखंड राज्य भी BJP के हाथों बना, जब अटल जी प्रधानमंत्री देश के बने तो अलग झारखंड राज्य बना दिया, आदिवासी मंत्रालय भी बना दिया, श्रीमती द्रौपदी मुर्मू भी नरेंद्र मोदी जी ने देश के राष्ट्रपति बना दिया। आज भी झारखंड के पड़ोस में दो दो राज्य है, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा, जहाँ आदिवासी मुख्यमंत्री है। तो कहने का अर्थ है कि जो आदिवासियों के लिए जितना बोलता नहीं उतना BJP करती है। ये कांग्रेस पार्टी जिसके साथ है, BJP, JMM, ये सारे लोग खाली आदिवासी आदिवासी करते हैं, लेकिन काम तो खाली दलालों का करते हैं, काम सिर्फ बिचौलियों को करते हैं। तो उनको पता है लोगों को कि भाई ये जो इन लोगों की JMM पार्टी है, तो हम लोगों से कहते हैं भाई ये तो मैंने झारखंड मुक्ति मोर्चा नहीं, झारखंड का ये जो मुद्रा मोचन पार्टी बन गया है। खाली मुद्रा कहाँ से आवे, पैसा कहाँ से आवे, बस इसी में, चाहे बालू बेचो, पत्थर बेचो, कोयला बेचो, सब इलीगल बेचो, ज़मीन बेचो, सेना की ज़मीन तक को बेच डालो, पैसा कमाओ।
आपकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ इस चुनाव में क्या है? ऑर्गेनाइजेशन या एंटी इनकम्बेंसी जो JMM की है, या फिर जनता ने बदलाव का मूड बनाया है, क्या आपकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है?
नहीं, पहली बात तो मैं ये कहता हूँ कि भाई दुनिया के हर कोई लोग जानता है भारतीय जनता पार्टी का सबसे बड़ा जो स्ट्रेंथ है वो संगठन है। और उसके बाद मोदी जी का जो कार्यक्रम है गरीब कल्याण योजना, जिस पर जनता विश्वास करती है, भरोसा करती है, ये दो तो हमारा स्ट्रेंथ है, ये हमारा ताकत है। BJP जो कहती है वो करती है, ये हमारी ताकत है। अब बाकी जो उनकी कमजोरी है वो हमें लाभ पहुंचाती है।
एक अंतिम सवाल कि ये चुनाव बाबूलाल मरांडी के लीडरशिप में हो रहा है, तो बाबूलाल मरांडी ही अगर सत्ता BJP को मिलेगी तो मुख्यमंत्री होंगे?
देखिए, मैंने बार बार कहा यार, ये मुख्यमंत्री का चुनाव नहीं है, झारखंड को बचाने के लिए चुनाव है। झारखंड बचेगा तो बहुत कुछ होगा। आज जिन लोगों के हाथों में झारखंड है, दलालों के हाथों में हो गया, बिचौलियों के हाथों में चल गया, घुसपैठिए तेजी से बढ़ रहे हैं, करप्शन बढ़ रहा है, अपराध बढ़ रहा है। अगर इसी प्रकार से झारखंड को लोग लूटते और लुटाते रहे तब तो फिर कोई मतलब नहीं है। इसलिए ये मुख्यमंत्री की लड़ाई नहीं है, मंत्री की लड़ाई नहीं है, लड़ाई है झारखंड को बचाने की।
जब चुनाव जीत करके आएंगे पार्टी तय करेगी, ये कोई विषय समस्या ही नहीं है ये हमारे लिए।
आपने पहले भी बहुत सारे सेक्रीफाइस दिए हैं, तो इस बार सेक्रीफाइस के मूड में है या फाइट के मूड में है?
नहीं, मैं तो बार बार कह रहा हूँ यार, सेक्रीफाइस क्या है कि हम लोग तो जीवन में एक ही ध्येय को लेकर के काम में लगे हैं कि जनता का कैसे कल्याण हो, देश की कैसे प्रगति हो, झारखंड कैसे विकास करे, यानी आज देश के विकसित राज्यों के कतार में झारखंड भी कैसे खड़ा हो, तो ये हमारा ये मकसद है।
बहुत बहुत धन्यवाद बाबूलाल मरांडी का। उनका कहना है कि जनता ने बदलाव का मूड बना लिया है और जो करप्शन और जिस तरह की वहाँ पे डेमोग्राफी में चेंजेज हो रहे हैं, जिसकी बदौलत वहाँ पर BJP की सरकार आएगी। शंकर अनिमेष, ThePrint.